आज मैं आप सभी के लेके आई हूँ सत्तू पराठा बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका और ये बहुत ही अमेजिंग लगता है खाने में, साथ ही में बहुत ज़्यादा Healthy भी है क्योंकि इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाई जाती है और इसे आज हम एकदम देसी तरीके से बनाएंगे जैसे कि गांव और बिहार में बनता है, जो कि बहुत ही चटपटा और मज़ेदार लगता है खाने में। तो आप इस तरीके से एक बार सत्तू पराठा को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बेहद पसंद आएगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Juhi और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने चैनल Aayansh Kitchen में। तो चलिए आज की बहुत ही सिंपल और मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो इसे हम साइड में रखेंगे और एक तरीका मैं और बताती हूँ। पहले हम लोई लेंगे, जैसे हम नॉर्मली लोई बनाते हैं। उसके बाद थोड़ा सा इसे रोल कर लेना, फिर हम इसमें दो बड़े चम्मच स्टफिंग डालेंगे और इसे इस तरीके से हाथों से दबाते हुए हमें फोल्ड कर लेना है। तो बस ऐसे ही हमें ऊपर से फोल्ड कर लेना है। यहाँ पे मैंने इसे इस तरीके से फोल्ड कर लिया है और ऊपर से हम सील कर लेंगे जैसे मैंने पहले किया था और इसे भी हम पराठे की तरह रोल कर लेंगे। तो फिर से हम ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा डाल के इस तरीके से रोल कर लेंगे और ये हमारा दूसरा पराठा भी बन के तैयार है। अब हम चलते इसे सेकने के लिए। इसे सेकने के लिए मैंने यहाँ पे तवा पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तवा जैसे ही मीडियम फ्लेम पे थोड़ा गर्म हो जाए ना, उसके बाद हम पराठे डालेंगे और थोड़ी देर बाद हम पलट के इस पर देसी घी लगाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे सरसों के तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। ये पराठे ना सरसों के तेल में बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। बट अगर आप सरसों का तेल नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पे देसी घी का यूज़ करें। लेकिन इसे गांव में या फिर बिहार में ना सरसों के तेल के साथ ही बनाया जाता है, जिससे कि और भी अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ पे इसे क्रिस्पी होने तक पका लेंगे और मैंने इसे पकाने के लिए लोहे के तवे का यूज़ किया। आप चाहे तो नॉन स्टिक या फिर कोई भी रेगुलर तवा यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ही दबाते हुए हम इसे क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये हमारा पराठा एक सिक गया है, आप देख सकते हैं। अब हम चलते इसे सर्व करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे इसे टमाटर की चटनी और दही के साथ सर्व किया है, जो कि ये पराठे के साथ ना एकदम परफेक्ट जाता है। और जो मैंने ये टमाटर की चटनी बनाई है ना, वो एकदम अलग तरीके से बनती है, जो कि पराठे के साथ एकदम परफेक्ट लगती है खाने में, बहुत ही चटपटा और मज़ेदार लगता है। चटनी की भी रेसिपी मैंने शेयर की हुई है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं सत्तू कितना अच्छे से अंदर तक भरा हुआ है, जो कि बहुत ही अमेजिंग लगता है खाने में। तो आप इस तरीके से एक बार देसी स्टाइल सत्तू के पराठा को ज़रूर ट्राई करें, आप सभी को बेहद पसंद आएगा।